नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का एक्सरसाइज टेन का क्वेश्चन नंबर थर्टीन से करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ तो देख लेते थे, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले उस वीडियो को जाकर देखें, तब एक्सरसाइज आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। दोस्तों देखिए, इसको हम लोग कह रहा है डेरिवेटिव्स निकालने के लिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, यानी कि डिफ्रेंशिएट करने के लिए कह रहा है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए पावर में दिया गया है, लेकिन हम लोग क्या डिनोमिनेटर में है। सबसे पहले इस पावर को हम लोग क्या करेंगे, पहले ऊपर शिफ्ट कर लेंगे। तो देखिए इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, x square minus three x plus five का पावर कितना, माइनस थ्री। ओके, कभी भी हम लोग को डिनोमिनेटर में पावर मिलेगा तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले न्यूमरेटर में पावर को शिफ्ट कर लेंगे। ओके, और इसके बाद हम लोग लेट कर लेंगे, लेकिन let y equal to x square minus three x plus five का पावर कितना, माइनस थ्री। ओके, इसके बाद लिखेंगे हम लोग differentiating both side, differentiating both side with respect to x we get, देखिए क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा d upon d x of this equal to, ये हो जाएगा d upon d x of, ये पूरा टर्म हो जाएगा, यानी कि x square minus three x plus five का पावर माइनस थ्री। ओके, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to, देखिए किसका फॉर्मेट है, x to the power n का, तो d by d x of x to the power n क्या होता है, n x raise to the power n minus one. सबसे पहले पावर का होगा, देखिए एन कितना है, माइनस थ्री, एक्स, एक्स के जगह पे है यहाँ पे x square minus three x plus five का पावर एन यानी कि minus three minus one into, अब हो जाएगा d by d x of इसका यानी कि x square minus three x plus five. Okay, सबसे पहले क्या किया, पावर का किए हैं, इसके बाद एक्स का करेंगे, तो एक्स के जगह क्या है, x square minus three x plus five है। ओके, आगे देखिए तो हो जाएगा d y by d x equal to minus three times x square minus three x plus five का पावर कितना हो जाएगा, माइनस फोर इंटू, अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे टर्म है यहाँ पे, तो डी वाई डी एक्स सारा के साथ लगेगा, तो ये हो जाएगा d by d x of x square minus d by d x of three x plus ये हो जाएगा d by d x of फाइव। ओके, आगे देखिए तो हो जाएगा d y by d x equal to minus three times ये हो जाएगा x square minus three x plus five का पावर कितना माइनस फोर इंटू, दोस्तों याद रखिएगा d y d x of x square कहीं भी मिलेगा तो उसका रिजल्ट होता है टू एक्स। ओके, माइनस, देखिए यहाँ पे वेरिएबल और कांस्टेंट दोनों मिला हुआ है प्रोडक्ट में है, तो कभी भी कांस्टेंट हम लोग को प्रोडक्ट में रहेगा या डिवाइड में रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे उसको पहले बाहर शिफ्ट कर लेंगे। ओके, तो यहाँ से क्या हो जाएगा थ्री यहाँ से बाहर आ जाएगा, तो बचा क्या d by d x of x, कहीं मिलेगा d by d x of x तो उसका रिजल्ट कितना होता है वन प्लस, यहाँ पे सिर्फ कांस्टेंट है इसका रिजल्ट हो जाएगा जीरो। ओके, आगे देखिए तो ये हो जाएगा हम लोग को d y by d x equal to minus three times x square minus three x plus five to the power minus four into ये हो जाएगा two x minus three. Okay, अब आगे देखिए हो जाएगा d y by d x equal to, देखिए ये पावर नेगेटिव है ना ये वाला, इसको हम नीचे शिफ्ट कर लेंगे, ऊपर में क्या बचेगा बताइए, ये हो जाएगा माइनस थ्री टाइम्स ये हो जाएगा two x minus three upon में ये पावर चला जाएगा नीचे तो क्या हो जाएगा पॉजिटिव में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा x square minus three x plus five to the power कितना फोर। तो यही दोस्तों इसका आंसर हो गया। तो इसको इस पावर को नीचे शिफ्ट किया किस रूल से, एक्सपोनेंट के रूल से, a to the power minus m equal to कितना होता है one upon a to the power m होता है। तो इस नेगेटिव पावर को हम लोग क्या किए नीचे शिफ्ट कर दिए। ओके, तो ये इसका फाइनल आंसर हो गया। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन हम लोग ये दिया गया, इसको हम लोग डेरिवेटिव निकालना है, रूट में यहाँ पे दिया गया है। देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे लेट ये y equal to root under ये a square minus x square upon में a square plus x square. Okay, अब इसे आगे देखिए, इसको हम लोग लिखेंगे differentiating both side with respect to x we get. देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोगों को d upon d x of ये y equal to d upon d x of ये पूरा term root under a square minus x square upon में a square plus x square. Okay, अब आगे देखिए इसका नेक्स्ट पेज में इससे आगे इसको सॉल्व करेंगे। देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स इक्वल टू, दोस्तों देखिए रूट में हम लोगों को फंक्शन दिया गया है तो सबसे पहले रूट का होगा। तो हम लोग जानते हैं कि d by d x of root under x equal to क्या होता है, वन अपॉन में टू रूट अंडर एक्स होता है।
एक्स की जगह पर ये समझिए कि पूरा है, ओके। तो क्या हो जाएगा, सब रूट का करेंगे रूट और ये एक्स क्या हो जाएगा वन अपॉन में टू रूट अंडर एक्स के जगह पे ये क्या है पूरा है, यानी कि a square minus x square upon में a square plus x square into ये हो जाएगा d by d x of इसका अंदर वाला, यानी कि a square minus x square upon में a square plus x square, okay. आगे देखिए तो हो जाएगा d y by d x equal to one upon, देखिए ये टू तो एज इट इज, देखिए रूट में हम लोगों को दिया गया है तो रूट वाले रूट को हम लोग जैसे फ्रैक्शन में रूट के अंदर में फ्रैक्शन में रहेगा इसको अलग अलग रूट में भी हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए root under a upon b है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं रूट अंडर ए अपॉन में रूट अंडर बी, ओके। तो हो जाएगा root under a square minus x square upon में root under a square plus x square into, अब दोस्त देखिए यहाँ पे क्वेश्चन रूल लगेगा, तो क्वेश्चन रूल हम लोग क्लास एलेवेंथ में पढ़े थे, जैसे ये यू है और ये भी है, तो क्या होता है v का स्क्वायर, तो v क्या है a square plus x square का होल स्क्वायर, ये v है और ये u है, तो v स्क्वायर ऊपर में हो जाएगा v यानी कि a square plus x square into d by d x of u यानी कि a square minus x square minus u यानी कि a square minus x square into d by d x of v यानी कि a square plus x square, okay. क्या था रूल दोस्तों, देखिए फिर समझिए कि भी का स्क्वायर डिनोमिनेटर में, फिर v into d by d x of u minus u into d by d x of v, okay. Just हम लोग इसको फॉर्मूला को पुट किए हैं, ओके। आगे देखिए तो ये हो जाएगा d y by d x equal to, जहाँ पे यू क्या होता है न्यूमरेटर और भी क्या होता है डिनोमिनेटर। अब देखिए ये चला जाएगा ऊपर चला जाएगा क्योंकि नंबर अपॉन फ्रैक्शन है, तो ये root under a square plus x square upon में टू रूट अंडर ये हो जाएगा a square minus x square into, अब देखिए यहाँ पे a square plus x square into, देखिए d by d x of x a square कितना हो जाएगा, कांस्टेंट है zero minus d by d x of x square यानी कि टू एक्स माइनस, माइनस के बाद यहाँ पे आएगा a square minus x square into d by d x of a square constant है zero plus d by d x of x square यानी कि टू एक्स अपॉन में ये एज इट इज ये a square plus x square का होल स्क्वायर। आगे देखिए तो देखिए ये हो जाएगा हम लोग को d y by d x equal to root under a square plus x square upon में two root under a square minus x square into देखिए इसे इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये हो जाएगा हम लोगों को minus two a square x. देखिए इससे इसको मल्टीप्लाई करें minus two a square x, ये हो जाएगा minus two x cube. Okay, फिर देखिए इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो ये हो जाएगा minus two a square x और ये हो जाएगा minus minus plus two x cube. Okay, upon में जस्ट इसे इसको क्या है मल्टीप्लाई किए ये हो जाएगा a square plus x square का होल स्क्वायर। आगे देखिए, देखिए प्लस टू एक्स क्यूब से माइनस टू एक्स क्यूब यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to root under a square plus x square upon में two root under a square minus x square into ये हो जाएगा हम लोग देखिए minus two a square x minus two a square x, ये हो जाएगा minus four a square x upon में a square plus x square का होल स्क्वायर। यहाँ से देखिए टू यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। ओके, आगे देखिए तो ये हो जाएगा d y by d x equal to root under a square minus sorry plus x square upon में root under a square minus x square into ये minus two a square x upon में a square plus x square का होल स्क्वायर। ओके, अब इससे आगे थोड़ा देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे ये हो जाएगा d y by d x equal to, यहाँ से रूट को हटाएंगे तो पावर आ जाएगा यहाँ पे वन अपॉन टू अपॉन में यहाँ भी देखिए इंटू ये हो जाएगा minus two a square x upon में a square plus x square का पावर टू। अब देखिए इस पावर को हम लोग क्या करें नीचे शिफ्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे क्या है a square plus x square power half है और यहाँ पे a square plus x square power कितना है टू है, तो पावर ज़्यादा यहाँ पे है, इस कम वाले को हम लोग नीचे शिफ्ट कर देंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा हम लोग को, ये हो जाएगा d y by d x equal, ऊपर में तो सिर्फ बचेगा हम लोग minus two a square x upon में इसको नीचे शिफ्ट करते हैं तो ये तो यही आएगा as it is a square minus x square का पावर हाफ इंटू ये हो जाएगा a square plus x square का पावर टू। देखिए इस पावर को हम लोग नीचे शिफ्ट करेंगे तो ये माइनस में आ जाएगा। ओके, पॉजिटिव पावर को नीचे शिफ्ट करेंगे क्या हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा d y by d x equal to minus two a square x upon में a square minus x square का power one upon two into ये हो जाएगा a square plus x square का पावर, यहाँ पे एलसीएम ले लीजिएगा टू टू जब फोर माइनस वन कितना हो जाएगा थ्री अपॉन टू। तो यही दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो गया।
तो आई होप दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो दोस्तों पूछ भी सकते हैं। और यदि क्वेश्चन रूल में दोस्तों दिक्कत हो आप लोगों को तो क्लास एलेवेंथ में प्लेलिस्ट में बना हुआ है वीडियो इसका Differentiation क्वेश्चन रूल का, तो उसको आप लोग जाकर पहले देखिएगा, तब आप लोगों को अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखिए दोस्तों फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है root under one plus sine x upon में वन माइनस साइन एक्स। तो ये भी क्वेश्चन दोस्तों सेम है, देखिए रूट में दिया गया है और साथ में फ्रैक्शन में भी है, तो पिछला क्वेश्चन रूट में भी दिया गया था, फ्रैक्शन में है, तो इस क्वेश्चन को हम सेम प्रोसेस से करेंगे। यहाँ लेट कर लेंगे कि let y equal to root under one plus sine x upon में one minus sine x, okay. इसके बाद देखेंगे यहाँ पर differentiating both side with respect to x we get, देखिए क्या हो जाएगा, तो जाएगा d upon d x of this यानी कि y equal to d upon d x of root under one plus sine x upon में one minus sine x, okay. आगे देखिए तो ये हो जाएगा हम लोगों को d y by d x equal, देखिए सबसे पहले दोस्तों रूट का होगा तो हम लोग जानते हैं कि d by d x of root x, इसको यदि एक्स लेट कीजिएगा तो ये रूट एक्स हो जाएगा। तो रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन में two root under x, x से जब कितना है one plus sine x upon में one minus sine x into, अब किसका होगा रूट के अंदर वाले का, तो जाएगा d by d x of ये one plus sine x upon में one minus sine x, okay. अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन रूल लगेगा क्योंकि फ्रैक्शन में है तो डिवाइड में हम लोगों को फंक्शन रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे क्वेश्चन रूल लगाएंगे। आगे देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to one upon में टू तो एज it is. देखिए इसको रूट में हम लोगों को दिया गया, दो रूट में दिया गया है, फ्रैक्शन में है, तो हम लोग इसको अलग रूट में सेपरेट कर सकते हैं, यानी कि root under one plus sine x upon में root under one minus sine x. तो ये चीज़ दोस्तों रूट के अंदर में डिवाइड में और प्रोडक्ट में पॉसिबल है, ओके, इन टू। अब यहाँ पे देखिए इसको हम लोग क्वेश्चन रूल से इसको सॉल्व करेंगे, तो देखिए क्या हो जाएगा भी का स्क्वायर, तो भी के ये देखिए ये you numerator होता है, भी होता है डिनोमिनेटर, यानी कि भी का स्क्वायर यानी कि वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, फिर हो जाएगा भी यानी कि one minus sine x into d by d x of u यानी कि one plus sine x minus u यानी कि one plus sine x into d by d x of v यानी कि one minus sine x, okay. Quotient rule से इसको सॉल्व किए, देखिए भी का स्क्वायर, भी का स्क्वायर, फिर v into d by d x of u minus u into d by d x of v. अब इसको सॉल्व कीजिए, फाइनल इसका रिजल्ट आ जाएगा। देखिए ये हो जाएगा d y by d x equal to, देखिए root under one minus sine x ऊपर जाएगा क्योंकि नंबर अपॉन में फ्रैक्शन है, ये जगह two root under one plus sine x, okay, into देखिए one minus sine x into देखिए यहाँ पे d by d x of one क्या हो जाएगा, कांस्टेंट है zero plus d by d x of sine x, याद रखिएगा कि कॉस एक्स होता है, साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस एक्स होता है, माइनस ये one plus sine x into d by d x of one zero minus d by d x of sine x cos x, okay. आगे देखिए अपॉन में ये वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा हम लोगों को d by by d x equal to root under one minus sine x upon में two root under one plus sine x into देखिए कॉस एक्स को मल्टीप्लाई कीजिए, इस दोनों को ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा cos x minus cos x into में साइन एक्स, ओके। तो ये हो जाएगा माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा माइनस और ये माइनस प्लस, तो कॉस एक्स को मल्टीप्लाई की तो हो जाएगा cos x plus cos x into sine x. Just दोस्तों हम लोग क्या किया, मल्टीप्लिकेशन किया, ओके, इससे इसको साथ में माइनस साइन है, ओके, अपॉन में वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए minus cos x into sine x minus cos x into minus cos x into sine x से plus cos x into sine x cancel हो जाएगा, तो क्या बचा यहाँ पे देखिए, ये हो जाएगा d y by d x equal to ये हो जाएगा root under one minus sine x upon में two root under one plus cos x, okay, into cos x plus cos x हो जाएगा टू कॉस एक्स अपॉन में वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर। ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा दोस्तों, ओके। अब आगे देखिए, देखिए दोस्तों इससे आगे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा d y by d x equal to, इसको अलग अलग रूट में लिख दीजिए, रूट को हटाइए यहाँ से, तो ये हो जाएगा वन माइनस साइन एक्स का power one by two upon में ये हो जाएगा वन प्लस साइन एक्स का power one upon two into ये हो जाएगा कॉस एक्स अपॉन में ये वन माइनस साइन एक्स का पावर टू, ओके। आगे देखिए तो हो जाएगा d y by d x equal to, दोस्तों इस पावर देखिए वन माइनस साइन एक्स का पावर हाफ है और यहाँ वन माइनस साइन एक्स का पावर टू है, तो पावर ज़्यादा यहाँ पे है, इसको हम नीचे शिफ्ट कर देंगे, तो ऊपर में क्या बचेगा, ये हो जाएगा कॉस एक्स अपॉन में ये वन प्लस साइन एक्स का पावर हाफ इंटू ये हो जाएगा वन माइनस साइन एक्स का पावर ये हो जाएगा टू माइनस ये वन अपॉन टू को नीचे शिफ्ट करें तो हो जाएगा minus one upon two. Okay, आगे देखिए तो ये हो जाएगा d y by d x equal to cos x upon में ये हो जाएगा वन प्लस साइन एक्स का power one upon two into ये हो जाएगा वन माइनस साइन एक्स का पावर टू टू जब four minus one three upon two. तो ये दोस्तों इसका आंसर हो गया। तो दोस्तों एक बात बताना चाह रहे हैं आप लोगों को कि बुक में आंसर दोस्तों दूसरा दिया गया, ठीक है, बुक में आंसर दिया गया है इसका सेक एक्स इंटू में sec x plus tan x. तो दोस्तों ऐसा नहीं कि ये आंसर गलत है, ये आंसर भी सही है। उसमें क्या किया गया है कि उसको क्या किया, रैशनलाइज कर दिया गया, यहाँ पर डायरेक्ट रैशनलाइज किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको रैशनलाइज करके तब इसको सॉल्व किया गया है। तो विदाउट रैशनलाइज के बनाइएगा तो ये आंसर दोस्तों आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये भी आंसर सही है और वो भी आंसर सही है, इसके लिए आप लोग घबराइएगा नहीं, ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।